तो दोस्तो जिस बाइक के BS6 में अपडेट होने का इंतजार आप लोग काफी समय से कर रहे थे जिसका अपडेट लॉगडाउन के वज़े से रुका हुआ था तो लॉगडाउन में थोड़ी सी धिलन मिलने पर हॉन्डा कंपनी का प्रोडेक्शन 25 मई से सुरू हो गया था तो कंपनी ने इसी बीच अपने सस्ती और की फायती बाइक हॉन्डा सीडी ओन टें जिरीम का BS6 मोडल लॉंच कर दिया है जी हाँ दोस्तो यहाँ बाइक आपको कुछी दिम में आपके नस्दी की सुरू में मिलना सुरू हो जाएगा जिससे कि आपको एक और नया ओप्सन एड़ हो जाएगा एक सोदस इस सेग्मेंट में तो चलिए जानते हैं कि कमरीन आखिर बाइक में क्या क्या changes की हैं तो चलिए भी जो start करते हैं तो चलिए सबसे पहले इसमें मिलने वाले color options की बात कर लेते हैं तो दोस्तो मैं है आपको बता दू कि इसमें आपको दो फरे इंच मिलते हैं पहला है Standard Variant जिसमें कि आपको 4 Color Option देखने को मिल जाते हैं जिसमें कि पहला है Black with Red Graphics, दूसरा है Black with Gray Graphics, तीसरा Black with Blue Graphics और चौथा Black with Cabin Gold Graphics वहीं दूसरे Variant, Deluxe की बात करें तो इसमें भी आपको 4 Color Option ही देखने को मिलते हैं जिसमें कि पहला है ब्लैक, दूसरा है गेनिक ग्रे मेटालिक, तीसरा इंपेरियल रेज मेटालिक और चौथा एटलेटिक ब्लू मेटालिक कलर ओपसंस हैं दूसरे पॉइंट लूक एवाम इस्टाइलिंग के बात करें, तो लूक के मामला में इसमें कोई भी चेंजस नहीं किये गया है यह बिल्कुल अपनी BS4 मोडल की तरहीं दिखती है, सिर्फ इसका बोड़ी ग्राफिक्स को ही चेंज किया गया है, बाकी ओवराल गारी सेम है अब बात करते हैं इसके इंजन के बारे में, तो इसमें आपको 109.51cc का सिंगल सिलेंडर 4 इस्टोक BS6 कॉम्प्लाइंट फिलेंट जैसन इंजन मिलता है, जो 8.6 BHP का पावर देता है 7500RPM और 9.30RM का टॉर्क देता है 5500RPM जो की आता है 4 इस्पीट के गेर बोक्स के साथ अब बात कर लेते हैं इसके टायर्स के बारे में, तो इसके फ़रंट में आपको 80x100 18INC का टूलेस्टर देखने को मिलता है, अब बात आती है इसके ब्रेक्स के बारे में, तो इसके फ्रंट और रियर दोनों में ही आपको 130mm का डरम ब्रेक मिलता है, जो की आपको काफी ज्यादा आवाज की बाइक स्टार्ट हो जाती है अगला फीचर है ESP मतलब enhanced smart power जिस technology से होने से यह बाइक का वो काफी अच्छा mileage और power deliver करती है अगला है DC halogen headlamp, engine kill switch, integrated headlamp beam और pass switch जैसे फीचर आपको मिल जाते हैं इस बाइक में अब कुछ dimensions की बात कर लेते हैं तो इसमें आपको 1285 mm की wheelbase, 112 mm की ground clearance, 790 mm की seat height, 112 kg की curve weight और 9.9 liter की fuel tank up city मिल जाती है आपको इस bike में अब आते हैं सबसे जरूरे मुद्दे के ऊपर, जो की है इसका mileage, तो wheel injection system लगने के वाज़ा से यह आपको पाले से मुकाबले कुछ जाता अच्छा mileage दे पाएगी, लगभग 70-75 के MPL का, जो की अपने segment में काफी अच्छा mileage माना जाता है इसके price के बारे में बात कर लेते हैं, तो इसमें आपको दो variants मिलते हैं, एक है standard variant, जिसका एक चुर्म निदिल्ली का price है 64,505 रूपीज, और दूसरा गिलक्स variant, जिसका एक चुर्म निदिल्ली का price है 65,505 रूपीज, तो इन दोनों ही variants में आपको लगवा 1000 रूपे का अंत प्संद आई होगी अगर पसंद आई होगी तो लाइक कर दें और आप चैनल पर ना है तो मारे सब्सक्राइब कर दें तो फिर मिलेंगे किसी नई वीडियो में किसी नई टॉपिक के साथ तो इसके लिए स्टेट रूट